नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube Channel Yatri Suvidha में। आज के इस वीडियो में जानेंगे कि train टिकट बुकिंग में एसएल क्या होता है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। एसएल का मतलब है स्लीपर। दोस्तों, इंडियन रेलवे में यह एक ट्रैवलिंग क्लास होती है जो कि टू एस सेकेंड सिटिंग से ऊपर होती है और three A AC three tier से नीचे होती है। इसी तरह एसएल स्लीपर का किराया भी टू एस सेकेंड सिटिंग से ऊपर होता है और three A AC three tier से नीचे होता है। अब बात करते हैं sleeper class coach के बारे में। sleeper class coach एक नॉन एसी कोच होता है और इसमें सभी विंडोज़ ओपन होते हैं। फ्रेंड्स, इंडियन रेलवे का ये एक मोस्ट पॉपुलर कोच माना जाता है ट्रैवलिंग के लिए। अगर हम बात करें बर्थ्स की, तो इसमें एक केबिन में आठ बर्थ्स होती हैं, जिनमें शामिल हैं U B upper berth, M B middle berth, L B lower berth, S L B side lower berth और S U B side upper berth. अगर हम बात करें sleeper class coach में टोटल सीट्स या बर्थ्स के बारे में, तो एक sleeper class L H B coach में 80 सीटें या बर्थ्स होती हैं, जबकि एक sleeper class ICF coach में बहत्तर सीटें या बर्थ्स होती हैं। और इसी तरह sleeper class coach को S one, S two, S three, S four, S five और इस सीरीज़ में आगे तक, या फिर S E one, S E two, S E three इस तरह से डिनोट किया जाता है। तो इस वीडियो हमने जाना एसएल स्लीपर के बारे में। इसकी अधिक जानकारी के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी चेक कर सकते हैं। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।